आइए देखते हैं कि Chaajao के ETEA mdcat recorded lectures में क्या है। सबसे पहले कोर्सेज़ में जाएं, कोर्सेज़ में जाके mdcat में ETEA select कर लें एंड then start learning. उसके बाद रिकॉर्डेड Lectures में जाते ही आपको दिखेगा कि आपके mdcat में जितने सब्जेक्ट्स test होते हैं, यानी कि physics, chemistry, English, logical reasoning और बायोलॉजी, इन सब के सब्जेक्ट वाइज और टॉपिक वाइज वीडियो Lectures मौजूद हैं। तो यानी कि फ़िज़िक्स के जितने चैप्टर्स हैं उन सब की टॉपिकल वीडियोस आपको रिकॉर्डेड Lectures में मिलती हैं। और सिर्फ यही नहीं, इसके साथ साथ आपको मिलते हैं टॉपिकल Quizzes, यानी कि जो आप पढ़ रहे हैं उसके साथ साथ उसकी प्रैक्टिस भी करते रहें। तो पढ़ने की मेथोडोलॉजी क्या होगी, आप पहले वीडियो लेक्चर देखेंगे और वीडियो देखने के बाद आप उसका क्विज़ देंगे। जब आप test सॉल्व करेंगे तो आपको मिलेंगी लाइव एनालिटिक्स, जो आपको बताएंगी कि आपने कितने सवाल ठीक किए, गलत किए, कितने स्किप किए और किस तरह के सवालात में आपको मुश्किल हुई या कितना टाइम लगा। और उसके साथ साथ आपने जितने भी सवाल सॉल्व किए हैं उसके आपको मिलते हैं वीडियो सॉल्यूशंस। और जब आपके सारे टॉपिकल वीडियोस कंप्लीट हो जाएं और साथ साथ उनके टॉपिकल Quizzes भी कंप्लीट हो जाएं, तो आप देंगे Chapter Test, जो कि आपके पूरे चैप्टर की तैयारी को ओवरऑल असेस करेगा और बताएगा कि आपकी उस चैप्टर की कितनी तैयारी है। तो अभी Chaajao App डाउनलोड करें और अपनी mdcat में कामयाबी को यकीनी बनाएं।